ये देखिए गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं आलू का पराठा। बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी। ना डो लगाने का झंझट है, ना बेलने का झंझट है और ना ही भरने का झंझट है। और बिल्कुल टेस्टी और यम्मी। और सबसे बड़ी बात यह है कि हम इसमें आटा भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं अपने Aloo ke parathe. जो
हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Chhaya Mishra ki Rasoi में। तो आज की रेसिपी क्या है आप लोग देखिएगा और अगर पसंद आती है तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा एंड शेयर करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं आज की वीडियो।
कि देखने में कितने यम्मी और कितने टेस्टी लग रहे हैं। तो ये हमने ले लिए हैं तीन आलू। गाइस हमने चार आलू लिए थे, मगर एक आलू ख़राब निकल गया था क्योंकि इस समय पता नहीं क्या हो गया कि आलूओं में अंदर ब्लैक ब्लैक सा निकल जाता है, फिर वो इच्छा नहीं करती डालने की। तो इस तरह से हम आलूओं को ग्रेट कर लेंगे, ठीक है। आप चाहें तो आप हाथ से तोड़ भी सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और ग्रेट करना चाहते हैं तो ग्रेट भी कर सकते हैं। ये देख सकते हैं, आप डाल देंगे धनिया पाउडर और इसमें अब हम ऐड करेंगे देखिए सारे मसाले जो पराठे में बेसिक से मसाले यूज़ करे जाते हैं, हल्दी पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर, नमक, हींग और चाट मसाला। बस अब ये ले लिया एक कप बारीक सूजी। आपके पास बारीक सूजी ना हो तो आप मोटी सूजी भी ले सकते हैं। ये डाल देंगे दही, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखें कि अगर मोटी सूजी लेनी है तो उसमें एक इंग्रेडिएंट और डालना पड़ेगा जो कि हम आगे बाद में बताएँगे। तो बने रहेगा चैनल पर। तो ये देखिए इस तरह से दही डाल दिया था, दही डालने के बाद मिक्स कर लिया। अब इसमें पानी डाल देंगे इस तरह से और बढ़िया सा इसको फेंट लेंगे इस तरह से। ये देखिए तो बढ़िया सा बैटर बनाना है अच्छे से, ये देख सकते हैं। और आप लोगों को पता है सूजी के पराठे बहुत ज़्यादा अच्छे टेस्टी और बनेंगे तो बनेंगे, क्रिस्पी भी बहुत अच्छे से बनेंगे। तो ये देख सकते हैं इस तरह से हम बना करके तैयार करेंगे। तो ये देखिए गरम मसाला डाल दिया है, थोड़ा सा जीरा डाल दिया है साबुत, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पंद्रह मिनट के लिए इसको रेस्ट पर रख देंगे, ठीक है। तो देखिए पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे, लेकिन पहले बैटर बना लेंगे क्योंकि अभी बहुत थिक था, इतना थिक हमें नहीं चाहिए था। तो पानी हमारा एक बाउल लग चुका है, यानी हाफ थोड़ा सा दही था, दो से तीन स्पून, और हाफ एक बाउल आपका पानी, तो लगभग लगभग डेढ़ बाउल समझ लीजिए पानी लग जाएगा आपका। अगर दही नहीं भी डालना चाहते तो आप ना भी डालें, स्किप भी कर सकते हैं, मगर दही थोड़ा सा खट्टापन दे देता है पराठे को हमारे। तो देखिए पंद्रह मिनट के लिए रख दिया था तो थोड़ा सा हार्ड हो गया है, मगर हमें थोड़ा सा लूज चाहिए तो इसमें हम थोड़ा सा पानी और डाल देंगे। देखिए एक लीटर भर करके, इसीलिए हमने बोला था कि डेढ़ बाउल लग जाएगा पानी हमारा। ये देखिए, और पाँच से छः स्पून हमने दही ले लिया था। तो ये देखिए अब हम क्या करेंगे, एक तवा ले लेंगे जिस पर हम इस तरह से ग्रीस कर देंगे अच्छे से। और ये देख सकते हैं।
लास्ट तक बने रहेगा, फिर लास्ट में हम बताएँगे कि आपको अगर आपने मोटी सूजी ली है तो उसमें और क्या ऐड करना पड़ेगा। तो देखिए, इस तरह से हम एक से दो लेडल भरकर डाल देंगे। तो ये हम पराठे बना रहे हैं। देखिए, चीले नहीं बना रहे हैं, जो बिल्कुल बारीक हमें बनाना है। हम बना रहे हैं पराठे तो पराठों की तरह ही हल्का सा मोटा होगा। तो दो लेडल हम अच्छे से डाल देंगे और इसे ढक करके सीखने देंगे। ये देख सकते हैं, ढकने से क्या होगा कि ये ऊपर से भी जल्दी से कुक हो जाएगा। तो देखिए, ये सूजी के हैं, ठीक है? तो क्योंकि इसमें कोई ग्लूटेन नहीं होता है, इस वजह से थोड़ा संभाल कर इसको पहले धीमी आंच पर से अच्छे से क्रिस्पी कर लेंगे, उसके बाद में हम ऊपर से पलट देंगे, ठीक है? ये देख सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरह से और कितने अच्छे से देखिए पलट गया है, धीमी आंच पर ही सेकना है। ठीक है, धीमी आंच पर सेकेंगे एक तो अंदर तक बढ़िया क्रिस्पी सेकेंगे। दूसरी बात ये हो जाती है ना कि अच्छे से पकते हैं। तो देखिए ये बिल्कुल पराठे की तरह सिक रहा है ना, ये देख सकते हैं कितने अच्छे से स्पॉट्स पड़ कर आए हैं। इसे हटा कर रखेंगे। इसी तरह से हम सारे सेक लेंगे। तो ये देखिए सारे सेक लिए हैं, ये देख सकते हैं। और देखिए लग रहा है ना पराठे। तो एक बात और बता देते हैं आपको, अगर आप सूजी मोटी वाली लेते हैं तो उसमें आपको बाइंडिंग के लिए थोड़ा सा ये आटा या फिर आपको मैदा डालना पड़ेगा, तभी आपकी पराठे अच्छे बनेंगे। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।